Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज आपको मैं धूप में चलने वाले और छाया में चलने वाले दोनों प्रकार के प्लांट बताऊंगी। तो कुछ हैंगिंग बास्केट्स में लगाने वाले प्लांट हैं और कुछ गमलों में लगाने वाले प्लांट हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और कुछ मैं ऐसे प्लांटर दिखाती हूँ जिनमें मैंने लगाए हैं प्लांट। देखिए ये टायर में मैंने प्लांट लगाए हैं, बहुत अच्छे से चल रहे हैं, बहुत काफ़ी अच्छे से इनकी ग्रोथ हो रही है। तो कौन-कौन से ऐसे पौधे हैं जिन्हें हम छाया में रखते हैं, तो पहले मैं छायादार पौधे बताती हूँ जिनको छाया में रखा जाता है। तो सबसे पहला देखिए यह है फिलोडेंड्रन, गोल्डन वाली और ग्रीन वाली दोनों मेरे पास है फ्रेंड्स। और देखने में देखिए इसकी पत्तियां कितनी खूबसूरत होती हैं। तो ये भी प्लांट जो है छाया में इसको आप रखिए, बहुत ही खूबसूरत निखर कर इसका कलर आता है। इनडायरेक्ट सनलाइट जहाँ पर आती है ना, ऐसे जगह पर इसे रखना है आपको। ये ग्रीन वाली है तो फिलोडेंड्रन को छायादार जगह पे रखना चाहिए जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती है। नेक्स्ट जो प्लांट है वो है अरेलिया का प्लांट। अरेलिया को मैंने छायादार जगह पर रखा है तो इनकी पत्तियां देखिए इस तरह से ग्रीन है। तो अरेलिया को आप दोनों जगह रख सकते हैं, आप चाहें तो धूप में भी रख सकते हैं, चाहें तो छाया में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन छायादार जगह पर इसको रखने पर इनकी पत्तियां जो है ग्रीन हो जाती हैं। ये प्लांट देखिए, इसको मैंने indoor रखा है फ्रेंड्स, आउटडोर नहीं रखा है। इसका नाम हमेशा मैं भूल जाती हूँ। और इसके पत्तियाँ देखिए कितनी खूबसूरत वेरीगेटेड पत्तियों वाला प्लांट है। फाइकस है, फाइकस भी काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट होता है। ये छाया में भी चल जाता है और धूप में भी चल जाता है, लेकिन समर के धूप में यदि आप इसको रखते हैं तो इसकी पत्तियां थोड़ी सी जलने लग जाती है। लेकिन काफ़ी ज़्यादा हार्डी होने के कारण से ये दोनों जगह पर चल जाता है, छाया में भी चलता है और धूप में भी चलता है। इसे मैंने अभी यहाँ शेड एरिया में रखा है। छायादार जगह पर रखने वाले पौधों में है ये है देखिए ड्रेसिना। ड्रेसिना की बहुत सारी वैरायटी आती है और इन सबको मैंने छाया में रखा है और भी आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो देखिए इनकी पत्तियों का कलर कितना खूबसूरत है और बहुत प्यारा लग रहा है। इसे धूप में आप रखेंगे तो इसकी पत्तियां जलने लग जाती है। तो ड्रेसिना का जो प्लांट है फ्रेंड्स, उसे आप जो है ग्रीन नेट के नीचे रखिए समर सीजन में और छायादार जगह पर रखिए। छायादार जगह पर रखने वाले प्लांट में है डेफेनबेकिया। डेफेनबेकिया देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। इसके बहुत सारे आजकल वैरायटी आ गए हैं, मेरे पास दो है और दोनों बहुत ही खूबसूरत है। एक ड्रेसिना की ये वाली वैरायटी है, देखिए कितनी सुंदर है। डेफेनबेकिया की ये दूसरी वैरायटी है जो देखने में कितनी खूबसूरत है। देखिए व्हाइट और ग्रीन, बहुत ही खूबसूरत इनकी पत्तियां हैं। तो डेफेनबेकिया को भी फ्रेंड्स आप छायादार जगह पर रखिए, बहुत अच्छे से चलता है, काफ़ी ज़्यादा हार्डी होता है। छायादार जगह पे आप जो है स्नेक प्लांट को भी रख सकते हैं। ये जो है डॉर्फ वैरायटी वाले हैं, लॉन्ग वैरायटी वाले हैं।
और डॉर्फ वैरायटी वाले दोनों को आप छायादार जगह पर रखिए। ये जो है ज़्यादा समर सीजन की धूप में यदि रखते हैं ना तो ये ख़राब से होने लगते हैं। सकुलेंट वैरायटी का प्लांट होता है, काफ़ी अच्छे से चलता है और छाया में देखिए बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ भी हो रही है। ये देखिए चाइनीज़ मनी प्लांट है, जिसे डॉलर प्लांट भी कहते हैं। इसे तो आपको छायादार जगह पे ही रखना है क्योंकि इनकी पत्तियाँ इतनी सॉफ्ट होती है, इतनी मुलायम होती है और इसे आप पानी में भी लगा सकते हैं, मिट्टी में भी लगा सकते हैं। तो चाइनीज़ मनी प्लांट को भी छायादार जगह पे रखने चाहिए। छायादार जगह पर चलने वाले प्लांट में पीस लिली जो फ्लावरिंग भी करता है फ्रेंड्स, देखिए कितने खूबसूरत इसमें जो है फ्लावर्स आते हैं। और इसे भी आपको छायादार जगह पर जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती है ऐसे जगह पर रखना चाहिए। ये वाले मेरे प्लांट में ना थोड़ी सी धूप पड़ने लगी है, इसलिए इनकी पत्तियाँ आपको देखिए इस तरह से जली जली दिखाई दे रही होंगी। कुछ और भी प्लांट है, देखिए ये भी पीस लिली का प्लांट है, तो इसकी पत्तियाँ इतनी सुंदर होती है, साथ में ये फ्लावरिंग भी करता है। तो इसे भी आपको जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट आती है ऐसे जगह पर प्लेस करना चाहिए। नेक्स्ट प्लांट है विक्टोरिया का प्लांट। विक्टोरिया का प्लांट को भी समर सीजन में आप ग्रीन नेट के नीचे रखिए या छायादार जगह पर रखिए, नहीं तो क्या होता है फ्रेंड्स, मेरे भी प्लांट में देखिए दो तीन पत्तियां हैं जो जलने लगी है, क्योंकि मैंने इसे ग्रीन नेट के नीचे तो रखा है लेकिन दोपहर में लगभग तीन चार बजे इस पर धूप पड़ जा रहा है, मुझे यहाँ हटाना पड़ेगा इसे। और ये अरेलिया देखिए, ये सारे प्लांट जो है ना थोड़ी देर देर की इसको धूप लग जाती है। अरेलिया तो काफ़ी अच्छे से चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा हार्डी होता है, दिक्कत नहीं है। बस पत्तियों का कलर जो है थोड़ा सा गोल्डन सा आ जाता है यदि आप इसको धूप में रखते हैं तो। और ये जो ग्रीन वाला अरेलिया है इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। चलिए कुछ हैंगिंग बास्केट भी छायादार जगह पे रखने वाले बता देती हूँ। ये है बेबी टीयर्स। बेबी टीयर्स को भी आपको छायादार जगह पे रखने चाहिए क्योंकि इनकी पत्तियाँ देखिए बिल्कुल आंसुओं की तरह होती है, बहुत ही सुंदर होती हैं। स्पाइडर प्लांट को भी आपको छायादार ही जगह पर रखना है, बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है, अच्छे से चलता है। ये रियो का प्लांट है, तो रियो के प्लांट को फ्रेंड्स आप छायादार जगह पर भी रख सकते हैं और धूप में भी रख सकते हैं। ये दोनों जगह बहुत अच्छे से चलता है। ऊपर से ग्रीन और नीचे से पर्पल कलर होता है, देखिए कटिंग से आसानी से लग जाता है। और ये देखिए वेरीगेटेड है, ऊपर में कुछ इस तरह से है और नीचे इस तरह से है। तो इसे रिया, रियो का प्लांट को जो है ना आप जो है दोनों जगह पर प्लेस कर सकते हैं। इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, पॉट में भी लगा सकते हैं, छाया में भी रख सकते हैं और धूप में भी रख सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है ना, ये प्लांट है देखिए एस्पेरेगस प्लांट के अलावा ये प्लांट है अम्ब्रेला का प्लांट, बहुत ही सुंदर है, बहुत ही खूबसूरत वेरीगेटेड पत्तियों वाला है। एक ग्रीन पत्ती वाला भी आता है अम्ब्रेला का प्लांट। तो इसे जो है आप छायादार जगह पर भी रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा, बहुत सुंदर चलता है, काफ़ी हार्डी ज़्यादा प्लांट है ये। अगला जो प्लांट है जिसे आप छाया में भी रख सकते हैं, धूप में भी रख सकते हैं, वो है जेट प्लांट। मैंने तो अभी इसे छायादार जगह पे रखा है। कुछ और भी प्लांट है जिसे मैंने धूप में भी रखा है। जेट प्लांट धूप में भी बहुत अच्छे से चल जाता है।
कोलियस का प्लांट है, यदि इसे आप छायादार जगह पर रखते हैं तो इसकी पत्तियों का कलर अच्छे से नहीं आता है। लेकिन यदि आप इसे धूप में रखते हैं फ्रेंड्स तो बहुत अच्छे से इनका कलर जो है उभर कर आता है, बहुत प्यारा लगता है। इन, ये जो सारे प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये धूप में रखे हैं। यहाँ पर ग्रीन नेट नहीं है, ये डायरेक्ट सनलाइट में रखे हुए हैं, धूप में रखे हुए हैं, तो इनकी पत्तियाँ कितनी सुंदर है। और ये वाले जो प्लांट है ना, इस पर भी दिन भर की धूप पड़ती है, एक आध घंटे ही इसमें धूप नहीं आते हैं, लेकिन बहुत अच्छे से चल रहे हैं। तो कोलियस को भी आप जो है दिन भर की सनलाइट में रख सकते हैं। नेक्स्ट काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट है, वो है क्रोटोन। तो क्रोटोन को आप तो आपको तो मैं यही कहूँगी कि इसे धूप में रखिए। अभी समर सीजन में ज़्यादा धूप है तो ग्रीन नेट के नीचे रखिए, लेकिन बाकी समय जो है आप इसे धूप में भी रख सकते हैं, indoor भी रख सकते हैं। मैंने एक चीज़ देखा है अपने गार्डनिंग में कि यदि आप क्रोटोन को थोड़ी सी धूप में रखते हैं ना तो उसका कलर इतना अच्छा उभर कर आता है, पत्तियों का कलर। जिस तरह के बहुत प्यारे प्यारे कलर्स जो है ना, इन पे जब धूप पड़ती है तो बहुत सुंदर सुंदर कलर आते हैं। ये वाला देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये वाला प्लांट, इसमें भी दोपहर की धूप पड़ती है और इसका कलर देखिए कितना सुंदर सुंदर पत्तियों का कलर आया है। लेकिन यदि इसे मैं छायादार जगह पे रखती हूँ तो उतना अच्छा कलर नहीं आता है, थोड़ा सा डल कलर रहता है। तो जो कलरफुल पत्तियों वाले प्लांट है ना, उनको जो है कुछ को छायादार जगह पे रखना चाहिए और कुछ को जो है थोड़ी सी धूप मिलनी ज़रूरी होती है। ये भी एक क्रोटोन का प्लांट है। और जो धूप में रखने वाले प्लांट में वो है मॉस रोज़, पर्सलेन को भी रख सकते हैं, मॉस रोज़ को भी रख सकते हैं। तो देखिए पर्सलेन में काफ़ी अच्छी अभी इस समय दोनों प्लांट में जो है फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। ये भी धूप में बहुत अच्छे से चलता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो चलिए मैं आ गई हूँ फ्रेंड्स इस तरफ, जहाँ पर और कुछ पर्सनल के प्लांट रखे हुए हैं, मैं दिखाती हूँ। देखिए मैं उन्हें वाल पे रखा है और इसमें बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। तो नेक्स्ट प्लांट जो है पत्तियों वाले प्लांट में जिसे आप धूप में रख सकते हैं वो है देखिए कैलेडियम। कैलेडियम तो धूप में ही इसका कलर जो है उभर कर आता है और बहुत ही सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे से जो है कैलेडियम के आजकल कलर आ गए हैं। थाईलैंड वैरायटी के भी बहुत सारे आजकल आ गए हैं। तो इनको भी आप जो है दिन भर की फुल सनलाइट में रखिए, कोई दिक्कत नहीं होती है। धूप वाले जगह पर बहुत अच्छे से चलता है ये प्लांट और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत होता है, बल्बस प्लांट होता है और देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल होता है। तो किसे पसंद नहीं आएगा रंग बिरंगी पत्तियों वाले प्लांट, बगैर फूलों के इनकी खूबसूरती का क्या कहना, बहुत ही सुंदर लगते हैं कैलेडियम का प्लांट। बहुत प्यारे प्यारे से इनमें पत्तियां आती हैं। मनी प्लांट है, मनी प्लांट को आप छायादार जगह पर भी रख सकते हैं और धूप में भी रख सकते हैं, लेकिन धूप ऐसी हो कि जहाँ पर एक आध घंटे की धूप मिले तो बहुत अच्छे से चलते हैं वो। और इनडायरेक्ट सनलाइट में यदि आप रखते हैं ना तो भी वो प्लांट जो है काफ़ी अच्छे से चलता है। वो पानी में भी आप उसको ग्रो कर सकते हो और मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो, दोनों में ग्रो हो जाता है। ये है एस्परगस फर्न, फर्न की वैरायटी है और इसे जो है आप छाया में भी रख सकते हैं और धूप में भी रख सकते हैं। इसको कोई दिक्कत नहीं होती है धूप में रखने में भी। धूप में यदि आप इसको रखते हैं तो इसका कलर काफ़ी अच्छा ग्रीनरी लाता है गार्डन में, बहुत ही सुंदर लगता है।
तो इस फर्न को भी आप ला सकते हैं। कुछ और भी फर्न है जिनको अपने गार्डन में आप ऐड कर सकते हैं। क्रोटोन के देखिए मैंने बहुत सारे अपने गार्डन में कटिंग ग्रो किए थे और बहुत अच्छे से सब चल रहे हैं। तो ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा उठाकर भी दिखाती हूँ गमला। काफ़ी खूबसूरत होता है फर्न और देखने में बहुत ही फॉक्स टेल फर्न है, बूस टेल फर्न है। तो फर्न की ढेर सारी वैरायटी आती है फ्रेंड्स और इसमें जो है छोटे छोटे से ट्यूबर्स होते हैं जिन्हें डिवाइड करके आप एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो ऐसे प्लांट जो छाया में भी चले और जो धूप में भी चले वो भी मैंने बताए हैं। कुछ ऐसे प्लांट जो सिर्फ छाया में चलते हैं वो भी मैंने आप लोग को आज बताया है और कुछ ऐसे प्लांट जो सिर्फ धूप में चलते हैं और काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करते हैं वो भी बताया है। नेक्स्ट प्लांट है सिंगोनियम। तो सिंगोनियम को फ्रेंड्स आप धूप में भी रख सकते हैं, लेकिन अभी समर सीजन है ना, तो इसे यदि आप धूप में रखते हैं तो इनकी पत्तियां जलने लगती है। बाकी सीजन में जो है रेनी सीजन में, विंटर सीजन में इसे आप धूप में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इसे आप छायादार जगह पर रखेंगे ना तो बहुत अच्छा ग्रीनरी लाता है, बहुत ही खूबसूरत इनकी पत्तियां होती है। और इसमें भी आपको बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी। सिंगोनियम में एक पिंक कलर भी है और ये ग्रीन वाली है। तो इसे आप छायादार जगह पे रखेंगे ना तो इनकी पत्तियां बहुत ही सुंदर ग्रीनरी लाती है, बिल्कुल ग्रीन रहती है और सुंदर भी दिखाई देती है। तो सिंगोनियम को जो है आप छायादार जगह पर रखिए समर सीजन में, और बाकी सीजन में तो दोनों सीजन में, रेनी सीजन में और जो है विंटर सीजन में आप धूप में भी रख सकते हैं और छायादार जगह पे रख सकते हैं। अगला जो प्लांट है वो है रबड़ प्लांट, जिसे आपको धूप के लिए ही बना है ऐसा कह सकते हैं। इस इसे मैंने देखिए डायरेक्ट दिन भर की सनलाइट में रखा है और ये प्लांट बहुत अच्छे से चल, चलता है। तो रबड़ प्लांट को आप जो है दिन भर की जहाँ पर धूप आती है ऐसे जगह पर प्लेस करें, कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत अच्छे से चलता है। और ये दोनों प्लांट फ्रेंड्स मेरे बिल्कुल सिंगल सिंगल ब्रांच निकले हैं, इसे मुझे लगता है कट करना पड़ेगा, काफ़ी बड़े बड़े हो गए हैं। ये देखिए ये जेट प्लांट है, इसे मैंने दिन भर की जो है सनलाइट में रखा है, फुल सनलाइट में। और ये पर्पल हार्ट पत्तियां देखिए पर्पल कलर की है। ये धूप में जब इसे हम रखते हैं ना तो इनकी पत्तियां इतना अच्छा कलर नहीं आता है, लेकिन यदि इसे आप धूप में रखते हैं छायादार जगह पर पर्पल कलर जो है थोड़ा कम होता है और धूप में रखने से इस तरह से डार्क पर्पल कलर का हो जाता है और इसमें पिंक कलर के जो है फ्लावर भी आते हैं। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज मैंने बहुत सारे प्लांट आपको बताए हैं। इनमें से जो भी प्लांट आपको नर्सरी यदि विजिट करते हैं तो कोई सा भी प्लांट यदि मिलता है तो आप ज़रूर घर पर लेकर आएँ। आइडिया तो आपको आज वीडियो देखकर हो ही गया होगा कि कौन-कौन से प्लांट को कैसे जगह पर हमें प्लेस करना है। एक और काफ़ी ज़्यादा हार्डी प्लांट है रिबन ग्रास। रिबन ग्रास को आप दिन भर की फुल सनलाइट में रखिए, बहुत अच्छे से चलता है ये प्लांट, बहुत ज़्यादा हार्डी होता है और देखने में भी बहुत ही खूबसूरत होता है। छोटे-छोटे पॉट में लग जाता है। डिवाइड करके एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट आप जो है बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। देखिए मैंने छोटे-छोटे पॉट में लगाए हैं। तो छायादार वाले पौधे जिनको छाया में रखा जा सकता है, धूप में रखने वाले पौधे, धूप और छाया दोनों में रखने वाले पौधे, आज मैंने बहुत सारे पौधे बताए हैं। इनमें से जो भी आपको अवेलेबल हो नर्सरी से या पड़ोसियों से या फिर आसपास, ज़रूर लेकर आएँ और अपने गार्डन को एक खूबसूरत गार्डन बनाएं। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।